हुआ है है यह ऐलो स्टुरेंट्स आजकी सुडियो में अपके लेलाएं इंप्रेंट कोश्चेंस में इंप्रेंट्स के लिए टिकर के से बहुत के लिए तो विडियो को गुला इंट्रिक तक तक देखेगा तो चलिए करते हैं तो देखिए जो chapter 1 है वो है real numbers तो इसमें जो exercise 1.1 है इसमें से 1st और 5th वाला exercise 1.2 में से 4th, 5th और 6th exercise 1.3 में से 1st ठीक है और example 5th, 8th और 11 पढ़ लाइना ठीक है अब देखिए जो chapter 2 है वो है polynomials exercise 2.2 जो है इसमें 1st और 2nd पढ़ लाइना exercise 2.3 में 1st, 3rd और 4th और देखो जो example number 4 है उसे पढ़ लाइना ठीक है जो chapter number 3 है वो है linear equation in 2 variables तो इसमें जो exercise 3.1 है इसमें जो 3rd वाला exercise 3.2 में से 1st, 3rd और 5th और exercise 3.3 में से 1st का 1st, 2nd और 6th और 2nd वाला और 3rd का 1st और 2nd ठीक है exercise 3.4 है इसमें 1st का 3rd और 4th और 2nd का 1st, 2nd और 3rd ठीक है और exercise 3.5 है इसमें से 3rd वाला और exercise 3.6 जो है इसमें से 1st का 1st वाला, 5th वाला, 7th वाला और 8 ठीक है और example 19, 11 और 16 पढ़ लेना और जो chapter 4 है quadratic equations तो उसमें भी exercise 4.1 है वो इत्त इंपोर्टन नहीं है क्योंकि इसमें से 5 इसमें 5 marks based questions नहीं है तो जो exercise 4.2 जो है इसमें 3rd और 5th और exercise 4.3 में 2nd, 3rd, 4th, 7th और 9th और exercise 4.4 में 1st और 2nd ठीक है तो chapter 5 है वो है arithmetic progression ठीक है तो इसमें जो exercise 5.2 है इसमें 3rd, 7th, 8th, 10th और 16 ठीक है questions का नमबर है book में जाके देख लेना questions का नमबर और उने solve का लेना exercise 5.3 जो है इसमें 4th, 8th, 12th, 13th, 14th और 16th ठीक है और जो chapter 6 है वो है triangles तो इसमें जो पायतागोरास ठीक है वो पढ़ लेना basic proportionality ठीक है और theorem 6.1 और 6.2 है वो और exercise 6.2 जो है इसमें से 3rd और 4th exercise 6.4 में 1st, 5th और 6th और exercise 6.5 में 4th, 6th और 9th ठीक है exercise 6.2 में नहीं नहीं questions नहीं है जिसके ठीक है अब देखों जो chapter 7 जो है वो है coordinate inventory तो इसमें जो exercise 7.1 जो है इसमें से 1st, 3rd और 7th exercise 7.2 में 1st और 9th और exercise 7.3 में 1st और 7th ठीक है जो गया chapter number 7 अब देखों जो chapter number 8 ते वो है introduction to trigonometry ठीक है तो इसमें जो exercise 8.1 है इसमें 2nd, 3rd और 6th exercise 8.2 में 3rd exercise 8.3 में 2nd, 6th और 3rd देखो exercise 8.4 में 2nd वाला और 5 वाला है बहुत इंपोर्टेंट है तो इसमें से 2nd, 6th, 8th और 4th और 10th ठीक है जो chapter 9 नहीं होए some applications of trigonometry तो इसमें जो exercise 9.1 है इसमें से 1st, 2nd, 4th, 11th, 12th और 16th और example 7th और 4th देखो जो chapter number 10 है वह है circles है तो इसमें से शायद एक 3 माक्स कोश्चन आयागा तो जो 10.2 जो है वो उसमें 4th, 7th, 8th, 11th और 13th है ना chapter 10 जो है इसमें से objectives भी आएंगे तो उसमें आप exercise 10.1 को पढ़ लेना है ना questions के 11 पर दिखा जाए तो exercise 10.1 important नहीं है ठीक है अब chapter 11 जो है वोगे constructions तो इसमें जो exercise 11.1 है वो 1st, 3rd, 5th, 6th, 7th पढ़ लेना और exercise 11.2 के 1st, 2nd, 3rd और 4 ठीक है जो chapter 12 है area related to circles इसका जो exercise 12.1 जो है इसमें 1st, 2nd और 4 exercise 12.2 में है 3rd, 8th, 9th और 11 और exercise 12.3 में 1st, 2nd, 3rd, 15th और 16th देखे चैप्टर 13 है surface area and volumes तो इसमें जो exercise 13.1 जो है इसमें 1st, 3rd और 6th exercise 13.2 में 2nd, 3rd, 4th, 6th और 8 exercise 13.3 में 2nd, 3rd, 6th और 8 exercise 13.3 में 2nd, 3rd, 6th और 8 और exercise 13.4 में 1st और 2nd ठीक है फाइप माक्सों कोशन आएगा इसमें से चैप्टर 14 जो है वो है statistics तो जो exercise 14.1 जो है उसमें 1st, 2nd, 3rd, 7th और 9th exercise 14.2 में 1st, 5th और 6th exercise 14.3 में 1st, 2nd और 5th और exercise 14.4 में 1st और 3rd ठीक है योग आपका चैप्टर 14 इसमें से 5 माक्स काएगा एक अब देखे जो चैप्टर 15 है वो है probability है ना तो इसमें जो exercise 15.1 है उसमें स 11th, 14th, 19th और 20 मत ठीक है इसमें से 5 माक्स से कोशिशन आएंगे शायद 2 कोशिशन आएंगे तो इसे पढ़ लेना ना easy chapter है तो यह है आपके important questions इन अच्छे से पढ़ लेना आप